असलाम वेलेकूम वेलकम डू जीएफेक्स मेंटॉर मैं आपका टीचर इम्रान और आज एक बहुत इंपॉर्टन सी चीज डिसकस करने आया हूँ रिगार्डिंग टैपाउग्रफी और वह है भाईया कर्निंग ये वह चीज है जिससे आपके डिजाइन में या तो चार चान से एफेक्स क्या पढ़ते हैं ये है चोटी सी चीज जो के एजिली अग्नॉर हो जाती है अगर इसका खयाल रखा जाए तो डेफिनिटली रिजर्ट्स थोड़े से अच्छे आते हैं थोड़े से नहीं बहुत अच्छे आते हैं अच्छली आप लोगों ने एक चीज देख का होगा कि जब आप टेक्स्ट टाइप करते हैं और सम्टाइम्स कुछ ऐलफबेट्स में सफेस ज्यादा ओता कुछ इलफबेट्स में सफेस कम होता है जिसके वैसे कभी कशश ऑबेट्से ऐक दूसरे से बहुत arta दूर रहते हैं और उस चीज़ को करेक्ण करने के लिए ह कुछ भी नहीं होगा, सब कुछ चल जाता है, सब कुछ जैसा, अच्छा, बुरा, जैसा भी डिजाइन करें, सब कुछ चल जाता है, लेकिन टैपाउगरफी में, अगर आप कर्णिंग के ओपर ध्यान नहीं देते हैं, तो वो प्रोफेशनल टच नहीं आता, नाओ, एक प्रोफेशनल टैटल, लोगो, विद वर्ड मार्क राइट, और हेडिंग्स, उसके लिए हम कर्णिंग को थोड़ा सा वाल्यू दे देते हैं, इलिस्ट्रेटर में या फोटोशॉप में आपको आटो का आप्शन दिया हुआ है, कर्णिंग का, आप्टिकल का आप्शन दि और फिर आप मैल्टिपल वालियूज खुद भी चेंज कर सकते हैं, बहुत हद तक अगर आप जीरो रखेंगे तो बरबादी है, अगर आप आटो रखते हैं तो ओके है, आप्टिकल रखते हैं तो बहुत बेतर है, बाटी कापी में मैं यूजिली आटो के बजाए टाइटल्स की तो फिर वही हमें मैनुवली करना पड़ता है, तो आईए मेरी स्क्रीन पर दिखाता हूं कि क्या चीज़ है करनेंग, इस वक्त मैंने अगर जैसे देखें तो बाराल थैंक्स अलोट बहुत सारे लोगों ने मुझे बांश्रिफ्ट का नाम सिखा दिया बोल जैसे कर्निंग सेलेक्ट हुआ हूए और मैं इसको और टो पे करता हूं तो थोड़ा सा डिफरेंस आया है, अगर मैं ऑप्टिकल पे रखता हूं तो अजीब सा लेकिन अगर मैं इतना शायद फर्क नहीं पता चल रहा, लेकिन अगर मैं कुछ और वर्ट टाइप करता हूं let's say test ठीक है इस वक्त जो यह मैंने test type किया हुआ है इसमें अगर गौर से देखे तो T और E के बीच में gap आपको ज़्यादा दिख रहा है राइट और E और S के बीच में और T और S के बीच में हर एक में different है अगर इसको मुझे करेक करना है तो मैं auto पे जा सकता हूँ या optical पे जा सकता हूँ बहुत हद तक सही हो जाता है लेकिन आपको मजीद कुछ changes करने है तो भई या फिर automatically नहीं चलेगा आपको इन में से कोई value select करनी होगी या खुद type in करनी होगी मगर ये सारे disabled हैं क्यों क्योंकि इस वक्त पूरी range पर काम नहीं कर रहा है हमें instead क्या करना होगा double click करें और आप cursor ले आए दो characters के बीच में और अब आप अपनी यहां से values को adjust कर सकते हैं plus में जाना चारहे हैं minus में जाना चारहे हैं जैसे भी आपको जाना चारहे आप जा सकते हैं और कम करना है और कम करने so मैं simply यहां पर mouse रखके scroll wheel down कर रहा हूँ और यह उस से मैं adjust कर रहा हूँ अच्छे जी छोटी सी चीज़ है इतनी ज्यादा बड़ी चीज़ नहीं है but it takes a lot of time to practice कि क्या कितनी करनिंग किस alphabet के बीच में क्या result लाएगी यह याद रखिएगा चोटी चोटी सी चीज़े हैं और यह बहुत ज़ादा importance रखती है now यहां तक कि तो समझ में आगया कि हम किस तरह से adjust करेंगे बस याद रखीगा कि you need to keep your cursor between two of the characters एक चीज़ मैं बता दूँ कि यह test जो लिखा हुआ है इसमें यह सारा problem आ क्यों रहा है let's say मैं इसकी kerning zero कर देता हूँ now let's say इस वक्त यह problem आया क्यों है like अगर zero कर रहे हैं तो जाहरे है जिसने भी character set डिजाइन किया है उसने कुछ तो सोचा होगा कि कि नी spacing रखनी उन्होंने गलत नहीं किया problem यह है visually so let's suppose हमारे T और S के बीच में इतना gap है मैं तोड़ा सा इसको adjust कर दूँ और फिर आपको दिखाता हूँ let's say हमारे T और S के बीच में यह gap है इसी की मैं अगर copy लेता हूँ यहां पर रखता हूँ अब E और S के बीच में ज्यादा gap है साही है इसको हम बढ़ा कर लेते है like so और अगर हम E और T के बीच में देखें तो actually कोई gap है ही नहीं see यह already overlap हुआ हूँ है मैं इसको ज़रा send to back कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आजा कि कितना overlap है see this it's not such a drastic gap इसको मैं तोड़ा सा उपर कर रहा हूँ and see this इसको अगर मैं कम करूँ तो तकरीबन इतना gap है तो बजाहर overlap नहीं है लेकिन problem कहां आ रहा है कि gap तो दूसरों से भी कम है यहाँ पर लेकिन visually यह बहुत बुरा लग रहा है इस वज़ा से हमें इसको adjust करना पड़ता है जिसने design किया उसमें कुछ गलत नहीं किया problem सरफ यहां पर visual है और visually अगर चीज़ अच्छी ना लग रही हो तो पिर मज़ा का है पिर हमारा काम यह क्या है हमारा काम ही है यह कि हमें visually चीज़ों को खुबसूरत दिखाना है कि अगर जरूत है तो yes कर लें adjust मैं इसको थोड़ा सा adjust कर रहा हूं like minus 100 पर मैं किया and I believe थोड़ा सा और पीछे लेके जा रहा हूं so I think that's it this is it अब अगर दिखा जाए तो T और E एक दूसरे को intersect कर रहा है overlap कर रहा है सही and यह चीज़ आपको बहुत जादा help करेगी आपके designs को थोड़ा सा और बहतर करने के लिए like so ठीक है now यह चीज़ फिर change हो जाती है let's suppose मैंने इसी word का कि एक copy ली और मैं इसको optical पे रख देता हूं या even zero पे रख देता हूं ठीक है and अब आप देखें तो बहुत वाज़र difference दिख रहा है जो उपर वाला है test और नीचे वाला जो test है साइए so yes किसी हद तक हमें optical जो है वुकामा जाता है लेकिन फिर problem कहां आता है let's say हमारा यही वाला हमने text test लिया और उसको मैंने convert किय capital letter में now अगर मैं capital में करना चाहूं तो पहले तो यह character panel में आप show options कर लें और यहां से आके all caps कर लें अब देखें तो problem ज्यादा बढ़ गया है क्यों क्योंकि अब यह overlap हुआ हुआ है और इस लिहाज से अब इसकी tracking जो है वो properly नहीं है और फिर आप manually दुबारा से adjust कर लें कि जी आपको कितनी रखनी है इस चीज की practice करने के लिए एक बहुत मज़दार सा टूल है and I think बहुत पहले मैं बता चुका हूँ method.ac के नाम से और उसमें एक game था current me let me show you so मैं simply जा रहा हूँ method.ac पे और यहां पर आपके पास एक game दिया basically method.ac पर games रखे हूँ designers के लिए देखिए का दरू and यहां पर यह है current me और इसमें मैं जा रहा हूँ और यहां से आपके पास यह practice आपको देना शुरू कर देता है now आपको simply यह करना है कि देखें पहला और आखरी letter आप move नहीं कर सकते बट बीच वाले जितने भी हैं उनको आप move कर सकते है so basically हम कर क्या रहे हैं कि हम spacing adjust कर रहे हैं जहां तक यह अच्छा लगेगा and आखर मैं यह आपको score चेक करके बताता है कि आपका score क्या है और to be very honest मैं भी इतना perfect नहीं हूँ let's see यहां तक जैसे मैंने done किया और यह मुझे बता देगा कि जी आपका score क्या है so मेरा score is 81 out of 100 है मैंने जो गलतियां की थी वो यहां तक तो सही था यह you और I को मैं जादा दूर लेकर चला गया था next and here it is so mouse से ही ड्रैक करना है कुछ भी नहीं बड़ा का and yep this is kind of good मुझे फिर डर लग रहा है so मैं हलकी सी आँखें blur करके ज़रा चेक कर लेता हूँ के कहां पर क्या issue आ रहा है आँखें blur करके मतलब थोड़ी सा squint कर दे and I think आपको feel होना शुरू हो जाएगा कहां कहां पर difference आ रहा है so मैं usually इसको खेलते रहता हूँ यह आपके पास जब आएगा तो वो बहुत आसान वाले levels आएंगे starting में और आप कुछाद इतना बड़ा मुश्किल वाले नहीं दिख रहे होंगे starting में so इसको मैं done कर रहा हूँ और येस आखिर में मैंने बहुत बुरा के 82% not bad starting का फिर मैंने सही कर लिया और इस बार आखिर का मैंना खराब कर दिया कहने के मकसद ही है कि this is an excellent website to do this practice and I hope करणिंग पर अब आप थोड़ी सी value देने लगेंगे याद रखीगा titles, headings या logo अगर आप word mark वाला logo बना रहे हैं तो उसमें करणिंग को जरा value और इज़त दे दिया करें उससे फाइदा योगा के आपके काम में एक level और बेतरी आ जाएगी बहुत important सी चीज़ है करणिंग I hope आप लोगों को ये वीडियो समझ आई होगी पसंदिया योगा अगर पसंदाइए तो प्लीज लाइक करो शेर करो दोस्तों के साथ थेंक यू